नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। जहां एक तरफ PM Modi ने ऐतिहासिक फैसला लेते हुए तीन कृषि कानून को वापस लिया है, तो वहीं दूसरी तरफ JAP सुप्रीमो Pappu Yadav ने इसे किसानों की अदम्य संघर्षों की जीत बताई है। आपको बता दें कि लगातार देश भर में इस तीन कृषि कानून का विरोध किया जा रहा था। विपक्ष की तरफ से लगातार ये मांग की जा रही थी कि जल्द से जल्द PM Modi इस तीन कृषि कानून को वापस ले, तो वहीं दूसरी तरफ JAP सुप्रीमो Pappu Yadav ने किसानों को बधाई दी है, शुभकामनाएं दी है और इसे किसानों की जीत बताई है। बता दें कि ट्वीट करते हुए Pappu Yadav ने लिखा है, किसानों के अदम्य संघर्ष की जोरदार जीत, मुंह के बल गिरी अडानी अंबानी की सरकार, लेकिन सचेत रहे झूठे जुमलेबाजों की सरकार से, सदन से काले कृषि कानून रद्द करवाएं। दूसरे ट्वीट में Pappu Yadav की पत्नी रंजीत रंजन ने लिखा है, आंदोलन जीवी से हार गई परजीवी सरकार, काले कृषि कानूनों की वापसी जनसंघर्ष की जीत है। दंगाई आतंकवादी देशद्रोही कहकर किसानों को अपमानित करने वालों राष्ट्र से माफी मांगो। तो ये ट्वीट करते हुए Pappu Yadav ने और साथ ही साथ उनकी पत्नी रंजीत रंजन ने ये कहा है कि PM Modi को अब देश के किसानों से माफी भी मांगनी चाहिए, क्योंकि लगातार देश भर में जब किसान प्रदर्शन कर रहे थे तो उन्हें देशद्रोही बताया जाता था, उन्हें आतंकवादी बताया जाता था और यही वजह है कि इस तीन कृषि कानून को वापस लेने के साथ ही PM Modi को देश भर के किसानों से माफी भी मांगनी चाहिए। लेकिन इस सबके बीच बड़ी बात JAP सुप्रीमो Pappu Yadav की तरफ से कही गई है। आपको बताएं कि Pappu Yadav ने कहा है कि जुमलेबाजी सरकार की बातों से बचने के लिए, और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि जब तक इस तीन कृषि कानून को संसद से रद्द नहीं कर दिया जाता तब तक इस जुमलेबाजी सरकार के बयान पर, उनकी बातों पर भरोसा करने की, यकीन करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये सरकार ऐसे ही करती आई है, जुमलेबाजी की ये सरकार है, सिर्फ और सिर्फ बयानबाजी करती है। भले ही आज देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को संबोधित करते हुए तीन कृषि कानून को वापस लेने का फैसला लिया हो, लेकिन जब तक संसद से ही तीन कृषि कानून को रद्द नहीं कर दिया जाता तब तक PM Modi के बातों पर भरोसा नहीं करने की बात JAP सुप्रीमो Pappu Yadav की तरफ से कही गई है। इसके साथ ही Pappu Yadav ने यह भी कहा है कि ये किसानों की जोरदार जीत है, अडानी अंबानी की सरकार की हार हुई है, क्योंकि जिस तरह से देश भर के किसान इस तीन कृषि कानून को काला कानून बता रहे थे, देश भर में विरोध चल रहा था, तो वहीं दूसरी तरफ आज गुरु पर्व के मौके पर देश को संबोधित करते हुए PM Modi ने ये बड़ा तोहफा किसानों को दिया है, बड़ा ऐलान उनकी तरफ से किया गया है, जिसमें इस तीन कृषि कानून को वापस लेने की बात उनकी तरफ से कही गई है। लेकिन बड़ी बात सबके बीच ये निकलकर सामने आ रही है कि अब विपक्षी पार्टी की तरफ से ये कह दिया गया है कि जब तक इस तीन कृषि कानून को संसद से रद्द नहीं कर दिया जाता तब तक PM Modi की बातों पर यकीन करने की जरूरत नहीं है। किसानों को सचेत रहने की जरूरत है, इस जुमलेबाजी सरकार से बचने की जरूरत है। और यही वजह है कि इस तीन कृषि कानून को वापस लिए जाने को लेकर जहां एक तरफ इसे किसानों की जीत बताई गई है, तो वहीं दूसरी तरफ Pappu Yadav ने यह भी कहा है कि भरोसा नहीं करना है। अब देखने वाली बात होती है कि कब संसद से PM Modi इस तीन कृषि कानून को रद्द करवाते हैं और आगे किस तरह से किसानों की तरफ से कदम उठाए जाते हैं। क्योंकि अगर हम rakesh tikait की बात करें तो rakesh tikait ने यह ऐलान कर दिया है कि किसानों की तरफ से जो प्रदर्शन है वो ऐसे ही जारी रहेगा, जब तक तीन कृषि कानून संसद से रद्द नहीं करवा दिए जाते तब तक ये आंदोलन ऐसे ही चलता रहेगा। और अब Pappu Yadav ने भी ये साफ कर दिया है कि इस जुमलेबाजी सरकार के बातों पर यकीन करने की जरूरत नहीं है। अब देखने वाली बात होती है कि आगे किसानों की तरफ से क्या कुछ कदम उठाया जाता है। फिलहाल इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।